हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES. आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं TEACHING APTITUDE यानी शिक्षण शास्त्र का PRACTICE SET यह 18 है। अभी तक 1 से 17 तक नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा। इसमें हम लोग 25 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको मतलब प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं STET का, तो उसमें बहुत ही आपका सहायता प्रदान करने वाला है ये सभी क्वेश्चंस, ये सभी PRACTICE SET। तो चलिए बिना देर किए हुए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं पहला सवाल। और एक नंबर सवाल यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने है, छात्रों में आपराधिक प्रवृत्ति एवं युवा आपराधिकता का मुख्य कारण है। ए आवश्यकताओं की पूर्ति न होना, मानसिक मंदता, कुसमायोजन और डी इनमें से सभी। क्या हो सकता है इसका राइट आंसर जरूर बतलाइएगा। चलिए मैं आपको बतला देता हूँ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, तो यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ये सभी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और दो नंबर सवाल देख सकते हैं, शिक्षण की डाल्टन विधि आरंभ करने का श्रेय किसे है? तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए दिए गए डॉक्टर डाल्टन, पार्कहर्स्ट या किलपैट्रिक या पेस्टालॉजी, किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, नहीं दो का बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नहीं पार्कहर्स्ट ने किया था। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे देख सकते हैं तीन नंबर सवाल आपके सामने है और कहा गया है तीन नंबर सवाल में, पाठ्य योजना तभी सही बन सकेगी जब शिक्षक को, यानी आप किसी पाठ का योजना कर रहे हैं तो वो कब सही होगी? जब आप क्या करेंगे, छात्रों के पूर्व ज्ञान का पता हो, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान हो, शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान हो, या इनमें सभी। तो आपके मतलब आपको छात्रों का भी ज्ञान होना चाहिए, पूर्व ज्ञान यानी प्रीवियस नॉलेज, और आपका विभिन्न शिक्षण विधियों का भी ज्ञान होना चाहिए और शिक्षण सिद्धांतों का भी ज्ञान होना चाहिए। तो इसके अनुसार यानी ए भी सही है, बी भी सही है और सी भी, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और चार नंबर सवाल यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षण का कार्य है, यानी शिक्षण का कार्य क्या होता है? हर व्यक्ति कर सकता है, शिक्षण का कार्य हर व्यक्ति कर सकता है, हर व्यक्ति के वश का नहीं है, या पढ़ा लिखा व्यक्ति कर सकता है, या बहुत से शिक्षक भी नहीं कर पाते। क्या हो सकता है? तो देखिए शिक्षण का कार्य तो सब लोग बोलते हैं कि कर सकते हैं, लेकिन देखिए हर व्यक्ति के वश का यह काम नहीं है, यानी सभी लोग तो नहीं कर सकते हैं इस काम को। मतलब जो लोग कम मतलब, मतलब उनका दिमागी हालत से सही नहीं, तो क्या वो लोग भी शिक्षण कार्य कर सकते हैं? तो यही बात है कि यानी हर व्यक्ति के वश का यह नहीं है, सभी लोग इस काम को नहीं कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे पाँच नंबर सवाल दिया गया है कि निम्नलिखित शिक्षण विधियों में से कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है, यानी सबसे अच्छा है, सर्वोत्तम है? भ्रमण विधि, प्रोजेक्ट विधि, भाषण विधि या पाठ्य पुस्तक विधि। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो यानी पाँच का ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी भ्रमण विधि सबसे उत्तम विधि है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और सिक्स नंबर सवाल हम लोग देखेंगे। यहाँ पे सिक्स नंबर सवाल दिया गया है, छात्रों में अनुशासन बनाए रखने के लिए एक शिक्षक की कौन सी भूमिका सराहनीय है? यानी आप छात्रों में अगर अनुशासन बनाए रखना चाहते हैं तो कौन सी भूमिका अदा करनी पड़ेगी आपको? शिक्षक की अपनी योग्यता, शिक्षक का विचार या शिक्षक का व्यक्तित्व, या ऑप्शन नंबर डी दिया गया कि शिक्षक की कक्षा प्रबंधन की क्षमता। तो जो ऑप्शन नंबर ए और बी सी देखे थे वो भी सही था, लेकिन सबसे उपयोगी यानी उत्तम जो ऑप्शन नंबर है वो डी हो जाएगा, यानी शिक्षक की क्षमता प्रबंध यानी कक्षा की प्रबंधन करने की क्षमता कितनी है, यह सबसे बात सराहनीय है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे सात नंबर सवाल देख सकते हैं कि प्रौढ़ शिक्षा किन व्यक्तियों के अधिकार में होनी चाहिए? सरकार के हाथ में, शिक्षित व्यक्तियों के हाथ में, गैर सरकारी समितियों के हाथ में या उपयुक्त सभी के हाथ में। तो चलिए हर बार की तरह इस सवाल का जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे, आपके अनुसार क्या लगता है, चलिए बताइएगा ज़रूर। चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूँ और देखता हूँ अगला सवाल यहाँ पे। और आठ नंबर सवाल देख सकते हैं यहाँ पे, छोटे बच्चों की शिक्षा देनी जरूरी है परंतु उनके ऊपर किसी कार्य का बोझ अपेक्षित नहीं है। क्या हो सकता है? लिखने का बोझ, पढ़ने का बोझ, गृह कार्य का बोझ या विद्यालय जाने का बोझ। तो उनको मतलब क्या चीज़ की अपेक्षा नहीं किया जा सकता है? छोटे बच्चों की हम लोग बात कर रहे हैं तो उनका मतलब आठ का क्या हो जाएगा आपका सी नंबर सही हो जाएगा, यानी उन्हें गृह कार्य का बोझ नहीं दिया जा सकता, यह अपेक्षित नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे देख सकते हैं नौ नंबर सवाल दिया गया है, एक अध्यापक की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी धारणा है, यानी आपकी विचार क्या है छात्र संगठन के बारे में, छात्र संघ के बारे में। आप एक टीचर हैं, आप एक अध्यापक हैं, तो आपका विचार क्या है? इससे कोई लाभ नहीं होगा, विद्यालय में दादागिरी फैलती है, शिक्षकों के अन्यायों के विरुद्ध लड़ने का एक साधन है, या छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। छात्र संघ से क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इससे क्या होगा? छात्रों में नेतृत्व का भावना बढ़ेगी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और दस नंबर सवाल को हम लोग देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दस नंबर सवाल दिया गया आपके सामने है, यदि आपसे किसी गंभीर विषय पर भाषण देने के लिए कहा जाए तो आप, यानी कोई गंभीर विषय है उस पर आपको भाषण देने का मौका दिया जाए तो आप क्या करेंगे? इस विषय पर मित्रों को सलाह देंगे, स्पष्ट मना कर देंगे या सहर्ष तैयार हो जाएंगे या कुछ देर का समय मांगेंगे, क्या करेंगे? तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। हमेशा आपको पॉजिटिव सोचना है, एक शिक्षक बनने वाले हैं आप हैं तो आपको पॉजिटिव हमेशा सोचना है, यानी सहर्ष तैयार हो जाएंगे आपकी, हाँ मैं बिल्कुल दे सकता हूँ, इस अपना विचार रख सकता हूँ इस पर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे ग्यारह नंबर सवाल है कि एक डॉक्टर तथा अध्यापक में यह समानता है कि, यानी डॉक्टर और अध्यापक में क्या समानता हो सकती है? दोनों निदान के पश्चात ही उपचारात्मक विधि अपनाते हैं, दोनों ही व्यवसायी हैं, दोनों आरंभ में एक ही जैसी शिक्षण ग्रहण शिक्षा ग्रहण कर आते हैं करके आते हैं, दोनों ही समाज सेवी हैं। तो देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सब मिला जुला कर सही है, लेकिन इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है क्या है, दोनों निदान के पश्चात ही उपचारात्मक विधि अपनाते हैं, ये ऑप्शन इन सभी ऑप्शनों में उत्तम है, यानी तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ग्यारह का ए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे और देख सकते हैं यहाँ पे बारह नंबर सवाल दिया गया है, आपके विचार में प्राइमरी शिक्षा निःशुल्क करने से, यानी जो प्राइमरी शिक्षा है उसको अगर निःशुल्क कर देते हैं तो क्या होगा? अध्यापक इसे गंभीरता से नहीं लेंगे, स्कूलों में शिक्षा का स्तर गिरेगा, साक्षरता बढ़ेगी, या ये सभी, यानी बारह का क्या हो जाएगा? तो आपको बतला दें, आपको हमेशा पॉजिटिव ही सोचना है, तो इसका मतलब यह कि साक्षरता क्या होगा, बढ़ेगी, तो option number C right answer हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और तेरह नंबर सवाल यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षा का माध्यम ऐसी भाषा को बनाना चाहिए, यानी शिक्षा का जो मीडियम होना चाहिए, भाषा यानी माध्यम होना चाहिए, वो कैसी भाषा होना चाहिए, कैसा लैंग्वेज का प्रयोग होना चाहिए, जिस पर जन साधारण का आधिपत्य हो, जिसमें अच्छा सादृश्य उपलब्ध हो, जो समृद्ध हो, जो बाद में नौकरी के लिए उपयोगी हो, तो उसी भाषा को शिक्षा का माध्यम बनाना चाहिए जिस पर जन साधारण का आधिपत्य हो, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल फटाफट। और यहाँ पे देख सकते हैं, यदि वाद विवाद प्रतियोगिता के लिए आपको निर्णायक मंडल में शामिल कर लिया जाए तो आप, यानी वाद विवाद कोई प्रतियोगिता हो रही है उसमें आपको निर्णायक मतलब चुन लिया जाता है, आप भी उस मंडल में शामिल हैं, तो आप क्या करेंगे? प्रतियोगिता के प्रदर्शन के अनुसार निर्णय देंगे, गर्व का अनुभव करेंगे, या साथी निर्णायकों के ध्यान में रखकर ही निर्णय देंगे, या विषय वस्तु पर बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे। तो देखिए आपका जो कर्तव्य होगा वहाँ पे उसका मतलब आप पालन करेंगे, यानी प्रतिभागी के प्रदर्शन के अनुसार ही आप निर्णय देंगे। ये नहीं कि मेरा साथी अगर उनको ज़्यादा नंबर दे रहा है या ज़्यादा अंक दे रहा है तो मैं भी दे दूँ, नहीं, प्रतिभागी जो भी है उसके प्रदर्शन के अनुसार ही आपको निर्णय लेना है, क्योंकि आप एक टीचर हैं तो ये सब सोच रखना पड़ेगा आपको। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल और पंद्रह नंबर सवाल देख सकते हैं। यदि किसी कक्षा में अधिकांश छात्र प्रायः ऊँघते हुए पाए जाते हैं, यानी कोई कक्षा है जिसमें अधिकांश छात्र क्या होते हैं, सोते हुए नजर आते हैं, यानी सोने लगते हैं किसी कक्षा में, तो क्या हो सकता है इसका कारण आपको बतलाना है। छात्रों में कोई कमी हो सकती है, कक्षा में भौतिक वातावरण में कोई कमी हो सकती है, शिक्षण में कोई कमी हो सकती है। तो देखिए यहाँ पे या तो छात्रों में भी कमी हो सकती है, या वातावरण में भी कमी हो सकती है, या शिक्षण में ही आपका टीचिंग में ही कमी हो सकती है। तो यानी ए बी सभी सही है, तो यानी ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल और यहाँ पे सोलह नंबर आप सवाल देख सकते हैं। क्या अभिभावक को अपने बच्चों को गृह कार्य करवाने में सहयोग देना चाहिए? आपका क्या मतलब विचार है कि क्या अभिभावक को उनके बच्चे को जो भी गृह कार्य यानी होमवर्क मिलता है उसको करवाने में सहयोग देना चाहिए? नहीं, बच्चों को गृह कार्य स्वयं करना चाहिए। नहीं, यह अभिभावकों का अतिरिक्त बोझ है। हाँ, इससे बच्चे गृह अवश्य गृह कार्य अवश्य करके लाएंगे। हाँ, इससे अभिभावकों को अपने बच्चों की प्रगति का पता चलता रहेगा। तो यही इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभिभावकों को पता भी चल जाएगा कि आपके बच्चे में कितना प्रगति हो रहा है, उसमें विकास कितना हो रहा है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल और सत्रह नंबर सवाल देख सकते हैं। शिक्षा परम धर्म है क्योंकि, शिक्षा जो है वो परम धर्म है क्यों? सभी धर्मों से बढ़कर शिक्षा जो धर्म है वो है क्यों? इसे कोई चुरा नहीं सकता, इसे कोई छीन नहीं सकता, इसे जितना बांटा जाएगा उतना ही यह बढ़ेगा, तो इसे कोई चुरा भी नहीं सकता, ना कोई छीन सकता, ये भी बात सही है। और आप जितना, यही तो एक धन है, जितना आप खर्च कीजिएगा उतना ही ये बढ़ता है। तो यानी ए बी सी सभी सही है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल और यहाँ पे देख सकते हैं अठारह नंबर सवाल आपके सामने है। बहरों के लिए शिक्षा व्यवस्था के क्षेत्र में किसका नाम उल्लेखनीय है? उल्लेखनीय है।
Annie Besant, Maria Montessori, William Jones या हेलेन किलर। अठारह नंबर का क्या हो जाएगा? तो आप अगर नहीं सुने हैं नाम हेलेन किलर का किलर का तो आप एक बार ज़रूर इसको गूगल करके सर्च कर लीजिएगा, इसके बारे में आपको जानना चाहिए, आपको बहुत चीज़ें इससे सीखने के मिलेगी। तो ज़रूर इसको, यानी अब अठारह का डी राइट आंसर हो जाएगा। आप अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो हेलेन किलर के बारे में आप जान सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला सवाल देखते हैं। और यहाँ पे उन्नीस नंबर सवाल है, कठिन शब्दों का अर्थ समझाने समझाने का व्यवहारिक ढंग है। यानी कोई भी कठिन शब्द है आप पढ़ा रहे हैं उसमें, तो आप कैसे समझा पाएंगे अपने छात्रों को, अपने विद्यार्थियों को, उनका पर्यायवाची शब्द बताना, ये भी बात सही है। उनको वाक्य में प्रयोग करके बताना है, हाँ, ये भी कर सकते हैं। उनका विलोम शब्द बताना, ये भी कर सकते हैं। तो यानी तीनों कर सकते हैं, ए बी सी, तो यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और बीस नंबर सवाल आप देख सकते हैं, शिक्षा की खेल विधि का अर्थ है, यानी शिक्षा में जो खेल विधि अपनाया जाता है उसका क्या अर्थ हो सकता है? खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, खेल क्रियाओं द्वारा मनोरंजन, खेल की शिक्षा क्रियाशीलता पे जोर। तो इसका ऑप्शन नंबर यानी बीस का क्या हो जाएगा राइट आंसर ए हो जाएगा, खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, यानी प्लेवे मेथड आप अपनाएंगे और खेल क्रियाओं के द्वारा ही शिक्षा दिया जा सकता है बहुत आसानी से। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल इक्कीस नंबर, शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? यहाँ पे A B C D option दिए गए हैं, तो इक्कीस का आपको डायरेक्ट मैं आंसर बतला देता हूँ, विलियम जेम्स को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और बाईस नंबर सवाल आपके सामने है, किस विद्वान ने सीखने के पांच चरण बताए थे? कौन सा ऐसा विद्वान था जो सीखने के पांच चरण बतलाए थे? तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रोबेल, हर्बर्ट, प्लेटो, किमिनियम। तो बाईस का क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर है, यानी हर्बर्ट। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और तेईस नंबर सवाल हम लोग देखेंगे, भाषा सीखने का प्रभावी उपाय क्या है? यानी किसी भाषा को आप सीखना चाहते हैं तो उसका सबसे अच्छा उत्तम उपाय क्या हो सकता है? पाठ्य पुस्तकें पढ़ना, सहायक पुस्तकें पढ़ना, अखबार पढ़ना या वार्तालाप करना। तो सबसे आसान है भाषा सीखना, वार्तालाप कीजिए, उसमें डिस्कशन कीजिए, बातचीत कीजिए, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे चौबीस नंबर सवाल देख सकते हैं, निःशुल्क और अनिवार्य प्राइमरी शिक्षा लागू होने के फलस्वरूप बालकों में साक्षरता बढ़ेगी, ग्रामीण क्षेत्रों में साक्षरता बढ़ेगी, देश में साक्षरता बढ़ेगी, क्या हो जाएगा? तो बालकों में भी साक्षरता बढ़ेगी, ग्रामीण क्षेत्रों में भी साक्षरता बढ़ेगी, देश का भी बढ़ेगा जब ग्रामीण में बढ़ेगी तो यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला सवाल और लास्ट सवाल देखेंगे, यानी पच्चीस नंबर सवाल है आपके सामने। एक अध्यापक के रूप में आप प्राथमिकता देंगे, यानी एक आप अध्यापक हैं, शिक्षक हैं, तो आप सबसे पहले किसको प्राथमिकता देंगे? विज्ञान विषयों को, वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं विचार को, या उच्च विचार को, या आस्था को, क्या देंगे? तो आप जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है और विचार है उसी को आप प्राथमिकता देंगे, क्योंकि आप एक टीचर हैं। चलिए, तो ये थे 25 सवाल, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल थे जो आप तैयारी कर रहे हैं स्टेट के या किसी भी टीचिंग एग्जाम का, उसमें बहुत ही उपयोगी होगा, आपका मदद हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।